हाय किड्स, आज के वीडियो में हम करेंगे हमारी poem the clothesline. Now clothesline क्या होता है? वो जो रस्सी जिसपे हम कपड़े सुखाते हैं। तो ये जो पोएम है ये शार्लेट ड्रूएट कोल ने लिखी है और उन्होंने जो है उन्होंने जब रस्सी पे कपड़े फैले हुए देखे तो उस सीन से इंस्पायर होके उन्होंने ये पोएम लिखी। The clothesline, hand in hand they dance in a row, hither and thither and to and fro. तो पोएटेस कह रही हैं कि ये जो कपड़े रस्सी पे लटके हुए हैं इन्हें देख के ऐसा लग रहा है कि जैसे इन्होंने एक दूसरे का हाथ पकड़ रखा है। तो कपड़े इतने पास-पास फैले हुए हैं कि उन्हें देख के ऐसा लग रहा है कि एक लाइन से जो है एक दूसरे का हाथ पकड़ के ये कपड़े जो है ये डांस कर रहे हैं एक रो में, और ये कभी इधर जा रहे हैं कभी उधर जा रहे हैं। हिदर एंड दिदर का मतलब इधर और उधर, तो कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, कभी आगे जाते हैं कभी पीछे जाते हैं। तो ये कपड़े जो है ये ऐसा लग रहा है कि रस्सी पे डांस कर रहे हैं हाथ पकड़ के, कभी इधर जाते हैं कभी उधर, कभी आगे जाते हैं कभी पीछे। Flip flap flop and away they go, fluttering creatures as white as snow. फिर उन्हें देख के ऐसा लग रहा है कि जैसे कभी वो पलट जाते हैं, फ्लिप यानी पलट जाते हैं डांस करते करते, कभी जो है एकदम से हिलने लग जाते हैं जोर जोर से, और कभी जो है बिल्कुल फ्लॉप करके नीचे गिर जाते हैं, नीचे गिर जाते हैं वो कपड़े। तो ऐसे करके जो है वो उड़ रहे हैं रस्सी के ऊपर, और उन्हें देख के क्या लग रहा है कि जैसे जो है कोई पंछी हो, कोई जो है ऐसा क्रीचर है जिसके पर हो, तो वो जो है अपने पर जोर जोर से हिला रहा है और इतना सफेद है जैसे कि स्नो। तो इन कपड़ों को देख के ऐसा लग रहा है कि कोई सफेद रंग का पंछी है, कोई पक्षी है सफेद रंग का, जो कि जो है रस्सी पे बैठा हुआ है और अपने पर जो है जोर जोर से हिला रहा है। Like restive horses they caper and prance, like fairy tale witches they wildly dance. तो यहाँ पे पोएटेस कह रही हैं कि ये जो कपड़े हैं ये ऐसे नाच रहे हैं, ऐसे उछल रहे हैं जैसे कि कोई जो है बेचैन घोड़े हो। तो इन्हें देख के ऐसा लग रहा है कि रेस्टिव हॉर्सेज हैं, यानी बेचैन घोड़े, ऐसे घोड़े जो चैन से बैठ ही नहीं रहे हैं। वो कभी केपर कर रहे हैं कभी प्रांस कर रहे हैं, यानी कभी तो डांस कर रहे हैं और कभी उछल रहे हैं। तो ये बेचैन घोड़ों की तरह लग रहे हैं जो कि उछल रहे हैं और डांस कर रहे हैं। और फिर इन्हें देख के ऐसा लगता है कि जैसे कि कोई जादुई कहानी में जो जादूगरनियां होती हैं, जो विचेस होती हैं, और जैसे वो बिल्कुल पागलों की तरह वाइल्डली डांस करती हैं, बिल्कुल पागलों की तरह जैसे वो नाचती हैं, ऐसे ही जो है ये कपड़े नाच रहे हैं। तो इन कपड़ों को देख के ऐसा लगता है कि बेचैन घोड़े हैं जो कि नाच रहे हैं और उछल रहे हैं, और कभी इन्हें देख के ऐसा लगता है कि जैसे कोई जादुई कहानी की जादूगरनियां हैं जो कि पागलों की तरह नाच रही हैं।
Rounded in front but hollow behind, they shiver and skip in the merry March wind. तो ये जो कपड़े हैं ये आगे से जो है, तो इनके आगे की साइड तो ये बिल्कुल गोल घूमे हुए हैं और पीछे से आप देखोगे तो ऐसा लगेगा कि बिल्कुल गड्ढा है, कुछ है ही नहीं। तो आप आगे से देखोगे तो जब उड़ रहे हैं तो आगे की साइड वो कपड़े जा रहे हैं तो गोल हो जा रहे हैं और पीछे से जो है ऐसा लग रहा है कि हॉलो है, यानी उनके अंदर कुछ है ही नहीं, बिल्कुल खाली लग रहे हैं। और ये जो है मार्च की ये जो हवा चल रही है, मार्च महीना है यानी स्प्रिंग सीजन है, उसमें जो हवा चल रही है उसमें ये शिवर कर रहे हैं यानी हिल रहे हैं, कांप रहे हैं और स्किप कर रहे हैं यानी उछल रहे हैं। तो मार्च की जो खुशनुमा विंड है, क्योंकि स्प्रिंग सीजन आ गया है, बसंत का मौसम है, फूल खिल रहे हैं, तो मौसम बहुत ही अच्छा है। तो उस खुशनुमा मौसम में जो है ये कपड़े जो है ये कभी नाच रहे हैं, कभी कूद रहे हैं, कभी कांप रहे हैं। One I saw dancing excitedly, struggling so wildly till she was free. फिर एक जो कपड़ा है उसे देखा पोएटेस ने कि वो तो जो है बहुत ही ज्यादा एक्साइटेड होके नाच रहा था और इतनी जोर से स्ट्रगल कर रहा था, इतने पागलों की तरह नाच रहा था कि एकदम से जो है फिर वो खुला छूट गया, फ्री हो गया, यानी जो है उसके ऊपर जो चिमटी लगी हुई थी जिससे कपड़ा जो है वो रस्सी पे था, वो चिमटी निकल गई होगी, वो इतनी जोर जोर से जो है हिला तो वो कपड़ा जो है वो फ्री हो गया। तो वो इतनी बेचैन होके नाच रहा था, इतने पागलों की तरह नाच रहा था कि उसने अपने आप को फ्री कर लिया उस कपड़े ने। Then leaving pegs and clothesline behind her, she flew like a bird and no one can find her. फिर जो है वो जो कपड़ा था उसने पेग्स को पीछे छोड़ दिया। पेग्स क्या होते हैं? वो जो चिमटी जिससे आप कपड़ों को जो है रस्सी पे लगाते हो ताकि वो उड़े ना। तो वो जो चिमटी थी वो वहीं पे रह गई और रस्सी भी वहीं पे रह गई और वो जो कपड़ा था वो ऐसे हवा में उड़ गया जैसे कि कोई चिड़िया हो, और फिर कोई भी उस कपड़े को ढूंढ नहीं पाया। अगर कोई कपड़ा जो है वो हवा में उड़ जाए तो आप कभी उसे ढूंढ नहीं पाओगे, राइट? वो हवा के साथ कहीं भी जा सकता है। तो ऐसे ही वो कपड़ा जो है हवा के साथ चला गया, उड़ गया। I saw her gleam like a sail in the sun, flipping and flapping and flopping for fun. तो पोएटेस ये कह रही हैं कि उन्होंने वो जो कपड़ा था उसे ऐसे चमकता हुआ देखा था जैसे कि धूप में सेल हो। सेल क्या होता है? ये जो बोट आपको दिख रही है इसके ऊपर ये जो ऐसे कपड़ा लगा हुआ है इसे सेल कहते हैं। तो ये सेल बोट है। तो वो कह रही हैं कि उन्होंने उस कपड़े को जो है इस बोट की तरह ही धूप में चमकता हुआ देखा था। कभी जो है वो इधर उधर उछल रहा था, कभी जो है वो ऐसे जोर जोर से हिल रहा था और कभी जो है एकदम से गिर जा रहा था। तो ये सब जो है वो कपड़ा मस्ती में कर रहा था। जब वो रस्सी पे टंगा हुआ था तो कभी वो जोर जोर से हिल रहा था, कभी अलट पलट जाता था, कभी जो है एकदम से नीचे गिर जाता था। तो मस्ती में वो ये सारे मूवमेंट्स कर रहा था और धूप में चमकता हुआ दिखाई दे रहा था।
Nobody knows where she now can be, hid in a ditch or drowned in the sea. अब तो किसी को भी नहीं पता है कि वो कपड़ा कहाँ चला गया है, क्योंकि वो हवा में उड़ गया, तो किसी को भी नहीं पता वो कहाँ पे है अब। हो सकता है वो किसी गड्ढे में जो है छुप गया हो, डिच यानी गड्ढा, तो किसी गड्ढे में जो है वो छुप गया हो, या फिर हो सकता है कि समुंदर में जो है डूब गया हो, ड्राउंड यानी डूब गया हो। तो ये भी हो सकता है कि समुंदर में डूब गया हो या फिर किसी गड्ढे में जो है छुप गया हो। She was my handkerchief not long ago, but she will never come back to my pocket, I know. फिर एंड में पोएटेस क्या कहती है कि वो जो कपड़ा जो उड़ गया वो उनका रुमाल था, तो वो जो है कुछ टाइम पहले तक तो उनका रुमाल था, बट तो अब तो वो उड़ गया है, तो अब तो वो उनका है नहीं। तो वो जो कपड़ा था, वो जो रुमाल है, वो अब उनका नहीं है, बट कुछ टाइम पहले उनका रुमाल था। बट अब उन्हें ये बात पता है कि ये जो उड़ गया है ये कभी भी उनकी पॉकेट में वापस नहीं आएगा, यानी वो रुमाल को वो कभी भी यूज दोबारा नहीं कर पाएँगी, क्योंकि वो उड़ गया है और अब किसी को भी नहीं पता है कि वो कहाँ पे है। हो सकता है गड्ढे में छुप गया हो या फिर समुंदर में डूब गया हो। Thank you for watching. If you like the video, please like, share and subscribe the channel. Thank you.